सदा वत्सले मातृभूमि। आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं यूक्रेन रशिया के उस स्टेज पर जब विश्व के डिफरेंट इंटरनेशनल फोरम जिन पर यूक्रेन अपनी बात रख रहा है, यूएनएससी की बात हम लोगों ने की, यूएनजीए की बात हमने की, यूएनएचआरसी की बात हम लोगों ने की। अब आज इस स्टेज पर पहुंच गया है यूक्रेन कि उसने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी कि आईसी ICJ में मुकदमा किया है और उसने रशिया के खिलाफ केस करके ये मांग की है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस उस पर ऑर्डर करे और उस ऑर्डर के तहत रशिया को तुरंत वहां से विड्रॉ करने के आदेश दे, जीनोसाइड रोका जाए। इसमें जेनोसाइड कन्वेंशन का भी हवाला दिया गया। आपको मैंने यूएन यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंटरनेशनल, चूंकि ये इंटरनेशनल रिलेशन का भी पार्ट है और लॉ के स्टूडेंट्स के लिए इंटरनेशनल लॉ का भी पार्ट है, और जो यूपीएससी वगैरह के बच्चे हैं उनके लिए इंटरनेशनल रिलेशन का भी ये सारा पार्ट है। ख़ास तौर से जब हमारे लेक्चर्स को, इस पूरी सीरीज़ को आप देख रहे होंगे तो मैं कानून, इंटरनेशनल लॉज की चर्चा और इंटरनेशनल कॉमेडी कॉमिटी और इंटरनेशनल वैल्यूज़, इंटरनेशनल रिलेशन की चर्चा करता हूँ। आज हम उसी विषय को फिर से लेकर आए हैं। दो तीन बातें बिल्कुल पक्की दिमाग में बैठ बैठा लेनी चाहिए कि जो संसार के बड़े राइटर्स हैं वो कहते हैं there is nothing international law like law. ये जो लॉ है वो इंटरनेशनल लॉ नाम का कोई लॉ नहीं है। ये आपने बोल दिया इसलिए इसको लॉ कह लीजिए, लेकिन हकीकत में ये लॉ नहीं होता क्योंकि इसमें बाइंडिंग फोर्स नहीं होती, इनमें इन्फोर्समेंट की कोई मशीनरी नहीं है, कोई मैकेनिज्म नहीं। अब चूंकि किसी लॉ में अगर इन्फोर्समेंट और इम्प्लीमेंटेशन की कोई मशीनरी नहीं है और उसका कोई ऐसा ऐसा पीनल प्रावधान नहीं है तो फिर लॉ कैसा है, ऐसा लोग कहते हैं। दूसरे बात लोग ये कहते हैं because the countries are binding themselves that is why it's in law. लोग स्वयं संसार के कंट्री स्वयं उसको अपने आप को बाइंड करते हैं इसलिए लॉ है। लेकिन मेरा मानना यह है कि international law is a mere comity. Comity का मतलब है कि एक ये केवल एक संबंध मात्र है, वो एक आभा मंडल है जिसमें लोगों को एक दूसरे के साथ रिलेशन रखने पड़ते हैं, इसलिए इसको इंटरनेशनल रिलेशन कहना ज़्यादा सही होगा इंटरनेशनल लॉ की बजाय। अब ऐसी परिस्थिति आई, हमने सबसे पहला वर्ल्ड फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ आधुनिक समय पर, हालांकि इसको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कहते हैं लोग, हम कहते हैं महाभारत का बार युद्ध क्या था, हम कहते हैं कि महिषासुर संग्राम क्या था, हम कहते हैं कि रामायण का राम और रावण का युद्ध क्या था, क्या उनसे बड़े युद्ध हैं ये? खैर, वो विषय पर लोग कुछ अभी कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग, भारत के विरोधी लोग, भारत को निकृष्ट समझने वाले लोग अभी दुनिया की फिलॉसफी करना, इस पर लिखना शुरू कर देंगे। और बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि आप उधर रशिया की तरफ बिक गए हैं, तो कुछ लोग कहेंगे यूक्रेन की तरफ बिक गए हैं, तो कोई कहेंगे अमेरिका के हाथों बिक गए हैं, तो कोई कहेगा कि आप फ्रांस के हाथों बिक गए। क्योंकि मैंने कल एक एनालिसिस की साथ में फेस के बाद, मैंने कहा भाई जो मैंने ऑब्जर्व किया वो कहा, तो लोग कह रहे हैं कि अब आप बीजेपी से सपा वालों ने आपको कुछ पैसे दे दिए हैं, सपा वालों ने आपको कुछ पूछ लिया है, सपा वालों ने आपको ये कर दिया वो कर दिया, अब आप बदल गए हैं, आप भी ट्विस्ट कर रहे हैं। भैया मैं कोई ट्विस्ट विस्ट नहीं कर रहा, सीधी सी बात यह है कि मुझे जो मैंने ऑब्जर्व किया वो मैं अपनी बात कहता हूँ, अपने स्टूडेंट्स के लिए कहता हूँ, अपने फॉलोवर्स के लिए कहता हूँ, और जो बाकी स्टूडेंट्स सुनते हैं उनके लिए कहता हूँ। विश्व के जो जो इंटेलेक्चुअल वर्ग मुझे सुनने वाला है, जो जिस जो मुझे लिखने लगता है, अगर मैं दो तीन दिन कोई लेक्चर ना दूँ, घटनाक्रम ना बताऊँ और लॉ के एंगल से घटनाक्रम ना बताऊँ, तो लोग बोलने लगते हैं। इसलिए अपन अपने स्टूडेंट्स के लिए, अपने जानने वालों के लिए, अपने पहचानने वालों के लिए ये बात कहते हैं जो अपनी ऑब्जर्वेशन समझ में आते हैं। कोई मेरा ऑब्जर्वेशन बाइंडिंग नहीं है, इस पर कोई मुकदमा नहीं हो सकता, ये कोई कोर्ट में नहीं जा सकता। हाँ, अंडरस्टैंडिंग बच्चे की जो जो यूपीएससी का एग्जाम दे रहा होता है, जो पीएससी का एग्जाम दे रहा होता है, जो IAS का, जो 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 judicial services, higher judicial services या प्रमोशनल एग्जाम दे रहे होते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी बनती है। और अंडरस्टैंडिंग अगर अच्छी बन जाए तो वो अपनी किताबों को अच्छे से समझने लगता है, फिर वो आसानी से इंटरनेशनल रिलेशंस को समझ पाता है, नेशनल रिलेशंस को समझ पाता है, कानूनी प्रक्रियाओं को, एडमिनिस्ट्रेशन को समझ पाता है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को समझ पाता है। अब यहां पर यूक्रेन ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में केस किया है और नोटिस उसका इशू हुआ रशिया के पास। रशिया ने उस पर जवाब लगाया कि साहब इसका कोई मतलब नहीं होता, हम इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। अब रशिया पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो क्या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस बात सुन सकता है? क्या मुकदमा हो सकता है? या इस मुकदमे का क्या परिणाम होगा? ये सारी बातें आपने सामने आने वाली हैं कि आखिर होगा क्या, क्योंकि रशिया ने मना कर दिया। अब रशिया की खास बात यह है कि रशिया तो यूएनएससी का परमानेंट मेंबर है, यानी कि सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर है।
और अगर वो परमानेंट मेंबर है तो कैसे सोल्यूशन, कैसे उसके ऊपर बाइंडिंग हो सकता है? इस तरह का एक केस पहले भी honourable supreme honourable international court of justice में गया था और उस समय भी परमानेंट मेंबर यानी कि यूएस के खिलाफ गया था। उस समय यूएस सामने था, यूएस के खिलाफ गया था। तो अब अपने को जानना पड़ेगा कि जो यूएस के खिलाफ केस हुआ था उसमें क्या हुआ, क्योंकि वो भी परमानेंट था। मामला था Republic of Nicaragua versus United States of America. Republic of Nicaragua ने केस किया था, अमेरिका प्रेजेंट नहीं हुआ था इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में और निकारागुआ के फेवर में डिग्री बना दी थी। अब मामला निकारा अमेरिका के खिलाफ डिग्री बन गई इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, निकारागुआ सामने आया। सवाल यह पैदा होता है कि निकारागुआ के फेवर में जजमेंट होने के बावजूद उसकी रेलेवेंसी कितनी है, कौन इंप्लीमेंट करेगा? अमेरिका तो अभी जब तक रशिया रशिया जब तक कुल मिलाकर पावर में नहीं आता, या 1991 के बाद जब वो पावर से गया है, तब अमेरिका तो अकेला संसार का दादा था और अमेरिका के खिलाफ डिग्री इंप्लीमेंट हो सकती क्या? मैं आपको बताता हूं कि आखिर ये मामले चलते कैसे हैं। दो तीन विषय इसमें इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के समझने चाहिए। पहली बात तो ये है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को सेकंड वर्ल्ड वार के बाद यानी कि यूएनओ बनने से पहले इसका नाम परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन हुआ करता था। Permanent court of international permanent court of arbitration. Arbitration इसलिए होता था क्योंकि भाई इन्फोर्समेंट की कोई मशीनरी नहीं है, कोई अपने पास फोर्स है नहीं, तो इसको कोर्ट कहना ठीक होगा क्या? तो इसका नाम था आर्बिट्रेशन, यानी कि मध्यस्थता करेगा। और आपने देखा फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जो परमानेंट कोर्ट ऑफ जस्टिस बना उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकल पाया, और उसका कोई सोल्यूशन चूंकि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का नहीं निकल पाया तो इसको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस उसी को बना दिया गया, उसी को कन्वर्ट कर दिया गया, यानी कि परमानेंट कोर्ट को ही, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन को। ये इसलिए परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन सफल नहीं हुआ था क्योंकि इन्फोर्समेंट की कोई मैकेनिज्म नहीं थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आपने इसको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कह दिया यूएनओ के तहत, तो क्या इन्फोर्समेंट की मशीनरी कोई है और कैसे मामला जाएगा? तो अब बात इसमें भी यही है, जो जो स्टेच्यूट स्टेच्यूट है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के स्टेच्यूट के आर्टिकल 94 में या उसकी जो और प्रक्रिया लिखी हूं उसमें साफ कहा गया है, if the parties have accepted the international court of justice तो आ सकते हैं, यूएनओ के पार्ट होना चाहिए तो वो आ सकते हैं। और जो सबसे महत्वपूर्ण बात वो ये कहा है कि both parties must be agreed to be case to be heard by the International Court of Justice, यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस मामला तब सुन सकता है जब दोनों पार्टी एग्रीड हों। अब वो एग्रीमेंट की बात में उन्होंने कहा कि करंटली दोनों एग्रीड हो जाएं तो सुन सकता है, या पहले से सहमति दे दी गई हो, या permanent international court of justice को सहमति हो कि हमारा कोई भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट आता है तो आपके पास हो जाएगा, तब सुन लेगा। लेकिन अगर परमानेंट सहमति भी नहीं है, कंडीशनल सहमति है, उन कंडीशनल में वो फंस रहा है और जो कंट्री है वो ये सहमति भी नहीं देता कि आप सुने, तो ऐसी परिस्थिति में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस मामला सुन ही नहीं सकता। ये सारे जो सारे बात हैं ये आर्बिट्रेशन कोर्ट में भी लागू होते हैं, यानी कि वो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन वही है, वो उसी को बदलकर इसको बनाएंगे, इसलिए कोई ऐसा इशू नहीं। अब यहां पर सवाल एक आता है, सवाल यहां पर यह आता है कि फिर कौन, तो ये आता है कि यूएनओ के मामले में इंटरनेशनल कोर्ट, वो इन यूएनओ के मामले में यूएनएससी में आप केस कर सकते हैं, अपने अपनी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। यूएनएससी दोनों पार्टियों को बुलाकर बात करेगी, बात करने के बाद वो उसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं, पैसिफिक सेटलमेंट कर सकते हैं। डिस्प्यूट नहीं है तो, और अगर दोनों का डिस्प्यूट है तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मामला जाएगा और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जजमेंट जो होगा, यानी मैंने प्रक्रिया बताई कि कैसे जाएगा, अगर चला गया तो जजमेंट होगा वो कंट्री के ऊपर बाइंडिंग होगा, उसको इन्फोर्समेंट में लाने के लिए UNSC, United Nations Security Council, उस पर पीस कीपिंग फोर्सेस का इस्तेमाल करे, उस पर सैंक्शंस लगाए, उसको इंप्लीमेंट करवाएगा। ये, ये काम है यूएनएससी का। और अगर वो कोर्ट में नहीं गया है, सीधा यूएनएससी गया, तो यूएनएससी दोनों को बुलाकर बात करेगा। जैसे भारत की मैं एक बात करता हूं, जम्मू कश्मीर के मामले में चूंकि जम्मू कश्मीर का अधिमिलन भारत में हो चुका था, पाकिस्तान ने उस पर हमला किया था, पाकिस्तान ने उस पर कब्जा कर लिया, तो भारत के प्रधानमंत्री नेहरू जी को माउंटबेटन ने सलाह दे दी कि भाई तुम इंटरनेशनल वो तुम तुम यूएनएससी चले जाओ। इस मामले में, जम्मू कश्मीर के मामले में चूंकि कोई डिस्प्यूट नहीं था, इसलिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस तो जा ही नहीं सकते थे। अब जा सकते थे तो कहां, यूएनएससी जा सकते थे। यूएनएससी में हिंदुस्तान चला गया। यूएनएससी में जाने के बाद उन्होंने पाकिस्तान को कॉल कर लिया और एक पीस ऑब्जर्वर ग्रुप बना दिया, जो ऑब्जर्वर ग्रुप था। दूसरा उन्होंने जम्मू कश्मीर को लेकर एक अलग से वो बना दी, सेल बना दी और कहा भाई इनका मामला सुन लो। उस मामले में चूंकि उसने जो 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 यूएनसीआईपी था उसने बात सुनी थी, इसलिए वो बाइंडिंग हो नहीं सकता कि वो कोर्ट नहीं था, और वो रिक्वेस्ट थी पर्सनल किसी कंट्री की, उस रिक्वेस्ट को बाइंडिंग नेचर नहीं हो सकता, इसलिए उसके कुछ भी ऑब्जर्वेशन रहे हो, वो ऑब्जर्वेशन, हालांकि वो ऑब्जर्वेशन भारत के फेवर में थे, फिर भी वो ऑब्जर्वेशन बाइंडिंग नहीं हो सकता क्योंकि वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस नहीं था, वो पैसिफिक सेटलमेंट के लिए यूएनएससी भेजा गया था।
यहाँ पर भी अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस गए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस अगर मान लिया हमने, चूंकि वो परमानेंट मेंबर्स हैं, उन्होंने परमानेंट उसको पावर दे रखी है कि वो सुन सकते हैं, अगर परमानेंट पावर दे रखी है कि वो सुन सकते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में अगर अब वो प्रेजेंट नहीं होता, जैसा निकारागुआ के मामले में United State of America present नहीं हुआ था, जजमेंट हो गया था, यूएनएससी भेजा गया, यूएनएससी में चूंकि अमेरिका परमानेंट मेंबर था इसलिए उसका इंप्लीमेंटेशन हो ही नहीं सकता, तो उसने उसको वीटो का इस्तेमाल कर लिया था। यहाँ पर भी रशिया के खिलाफ जो यूक्रेन गया है, रशिया चूंकि प्रेजेंट नहीं हुआ है और अगर जजमेंट रशिया के अगेंस्ट में आ भी जाता है, और स्वाभाविक है वो आना है, आ भी जाता है, तो भी उसको इंप्लीमेंट करने के लिए यूएनएससी जाना पड़ेगा। यूएनएससी में रशिया परमानेंट मेंबर है, इसलिए इसका इंप्लीमेंटेशन नहीं हो सकता। अब इसके इंप्लीमेंटेशन के लिए दूसरा तरीका मैंने जो उस दिन बताया था कि आपको यूनाइटिंग फॉर पीस रेजोल्यूशन में जाना पड़ेगा। अब यूनाइटिंग फॉर पीस रेजोल्यूशन तो ऑलरेडी जनरल असेंबली में आ चुका है, 141 वोट से वो पारित भी हो चुका है। तो अब इस जजमेंट का प्रभाव क्या होगा कुछ पता नहीं है, इस जजमेंट का कोई प्रभाव नहीं होगा अगर अगेंस्ट में चला भी जाता है तो भी। और वैसे इंप्लीमेंट कौन करवाएगा, ये एक भारी बड़ी समस्या सामने आएगी। इसलिए इस मामले में मुझे लगता है कि जो किया है यूक्रेन ने, वो इस समय कहने के लिए वो कहें ये एक एक सिंपैथी व्यू लें संसार का, ह्यूमैनिटी ग्राउंड लें, लेकिन इसका कोई लीगल बैटल, लीगल ग्राउंड नहीं बनता है। सबसे बड़ी समस्या जो आई वो ज़ेलेंस्की का अनुभवी न होना। ज़ेलेंस्की अनुभवी नहीं है, 2018 में आए, उससे पहले वो एक कॉमेडियन हुआ करते थे, 2018 में आए, उनको लगा कि मैं प्रेसिडेंट हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ, और इंटरनेशनल रिलेशंस को वो समझ नहीं पाए, इंटरनेशनल दबाव को नहीं समझ पाए, इंटरनेशनल सिचुएशंस को नहीं समझ पाए, और वो नाटो के दबा नाटो के प्रभाव में आ गए, अमेरिका की बातों में आ गए। आप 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 याद करिए कि भारत का कितने बार ही कन्फ्लिक्ट होता है, लेकिन हम कभी अमेरिका या किसी की बातों में नहीं आते। हम में जितनी दम है हम उतना ही करते हैं। अभी गलवान के मामले में भी नरेंद्र मोदी जी ने अपने हिसाब से उसको सेटल किया, जबकि अमेरिका अपने वॉरशिप्स दिखा रहा था कि हमने साउथ चाइना सी में लगा दिया, ये कर दिया। अमेरिका क्या चाइना से लड़ने की स्थिति में है? मुझे नहीं लगता कि अमेरिका चाइना से लड़ने की स्थिति में यूक्रेन में आप दिखाई दे रहा है। इसलिए भारत के प्रधानमंत्री अपने हिसाब से उसको सेटल करते हैं, और सभी कंट्री मोस्टली कोशिश ये करते हैं कि लिस्पेंडेंस डाला जाए, धीरे धीरे वार्ता करके सॉल्व किया जाए और सॉल्व करके स्थितियों को सामान्य चलाया जाए। यूक्रेन के प्रधान राष्ट्रपति थोड़े एग्रेसिव हो गए और एग्रेसिव होने का परिणाम ये निकला कि वो सेटलमेंट करने की टेबल पर आए नहीं, और रशिया की कोई बहुत बड़ी कंडीशंस नहीं थी, उनकी सिर्फ एक कंडीशन थी कि आप हमको प्रॉमिस कर दीजिए कि हम नेटो नहीं जाएंगे, हम नेटो को अपने देश में घुसने नहीं देंगे, इतना सा उनको कहना था। अब उनका कहना है कि ज़ेलेंस्की को हटा दीजिए, ज़ेलेंस्की जैसे ही हटेगा तो प्रो रशियन गवर्नमेंट बैठ जाएगी, प्रो रशियन गवर्नमेंट बैठ जाएगी, वो टेबल पर आ जाएगी, ये वॉर एक सेकंड में बंद हो जाएगा, एक घंटे में बंद हो जाएगा। ज़ेलेंस्की राष्ट्रपति बने हुए हैं, वो इतना भर रहे हैं अपनी जनता को, सब लड़ो मरो मर जाओ, जनता सर्वाइव कर रही है। इसी मामले में एक बात और सामने आई, वो सामने ये आई कि अमेरिका को भी ये लग गया कि यूक्रेन की जनता को ज़ेलेंस्की मरवा देगा, इसलिए अमेरिका ने ज़ेलेंस्की को ये कहा कि हम आपको प्राइवेट हेलीकॉप्टर्स भेज देते हैं, आप उसमें बैठ जाइए और गवर्नमेंट इन एग्जाइल बना लीजिए। गवर्नमेंट इन एग्जाइल का मतलब है कि विस्थापित सरकार बने। तो मैं प्रेसिडेंट का ही शौक है, पहली बार बने हो, राजनीति में थे नहीं, राजनीति का अनुभव नहीं है, राजनीति में आपने मरवा दिया, पूरे यूक्रेन को मरवा रहे हो, तो आप गवर्नमेंट इन एग्जाइल बना लो और जहाँ कहीं भी रहोगे वहाँ बढ़िया व्यवस्थाएं होंगी, जैसे गवर्नमेंट इन एग्जाइल होती हैं संसार भर की, वैसी आपकी व्यवस्था रहेंगी। यूक्रेन में नई सरकार जो बनेगी वो टेबल पर आ जाएगी। ज़ेलेंस्की इस बात को मानने को स्वीकार नहीं, स्वीकार करने को तैयार नहीं। इसलिए ज़ेलेंस्की ये कह रहे हैं कि मैं तो यहीं मर जाऊंगा, मैं एग्जाइल गवर्नमेंट क्यों बनाऊं, मैं तो देश की सरकार हूं, मैं तो प्रेसिडेंट हूं, ये वो सब। यानी कि अमेरिका को ये एहसास हो गया है कि ज़ेलेंस्की अपने मरने से पहले बहुत बड़ी संख्या में यूक्रेनियन को मरवा देगा। और अमेरिका को भी ये समझ में आ गया कि युद्ध जितना लंबा खिंच रहा है उतने आरोप अमेरिका के ऊपर लग रहे हैं, उतने आरोप यूरोपियन कंट्रीज़ के ऊपर लग रहे हैं। हारेगा यूक्रेन, लेकिन मनोबल अमेरिका के फ्रेंड देशों का टूटेगा, अमेरिका का टूटेगा और अमेरिका की दादागिरी मानने को लोग तैयार नहीं होंगे, उनकी दादागिरी स्वीकार भी नहीं करेंगे। ये सब समस्याएं प्रैक्टिकली आने वाली हैं। ऐसी सिचुएशन में क्या सोल्यूशन निकल सकता है? इसका सिंपल सा सोल्यूशन है, ज़ेलेंस्की टेबल पर आ जाएं, बात कर लें और कह दें कि भाई अभी हम फिलहाल नाटो के साथ कोई वार्ता नहीं करेंगे, नाटो को हम, और नाटो का स्थिति तो उन्होंने देख ही ली होगी, अमेरिका की स्थिति भी देख ही ली होगी। इससे अच्छा तो उनको साफ समझ में आ जाना चाहिए कि अगर हम रशिया के साथ रहते हैं तो हम ज़्यादा प्रोटेक्टिव हैं, क्योंकि जो यूक्रेन आज का यूक्रेन है वो रशिया का ही बनाया हुआ है, रशिया के ही सपोर्ट से सब कुछ बना है। उनकी बड़ी हैवी मेटल इंडस्ट्रीज़ वहाँ होती थी, उनकी वेपन इंडस्ट्रीज़ वहाँ होती थी, उनके मेन कारखाने वहाँ पर होते थे यूएसएसआर के। इसलिए अगर कहीं प्रोटेक्टिव है तो यूक्रेन ने यूक्रेन को इतना जो बढ़ाया है वो यूएसएसआर ने बढ़ाकर खड़ा किया था, और अब आप यूएसएसआर वही बढ़ाया हुआ जो उनका बढ़ाया हुआ उसी को यूएसएसआर के खिलाफ इस्तेमाल करने जा करने जा रहे हैं। तो ये बड़ी समस्याएं तो आने वाली हैं ही। इधर भारत के प्रधानमंत्री लगातार यूक्रेन में बात कर रहे हैं, रशिया में बात कर रहे हैं, और अब संसार को सिर्फ एक ही आस है और वो है भारत के प्रधानमंत्री, क्योंकि वो दोनों से लगातार वार्ता कर रहे हैं और परिणाम भी निकल रहे हैं, क्योंकि उनकी वार्ता करने के बाद ही ये ग्रीन कॉरिडोर बनाकर वहाँ रेस्क्यू ऑपरेशंस रशिया चला रहा है। 138 बसें भेज रहा है, फिर कभी 200 बसें भेजता है, कभी 50 बसें भेजता है, समय समय पर अलग अलग शहरों में युद्ध विराम घोषित कर देता है और वहाँ से रेस्क्यू ऑपरेशन चलाता है। भारतीय बच्चों को भी निकाल रहा है और विश्व के दूसरे को भी निकाल रहा है और आगाज भी कर रहा है कि भाई आप जिसको जाना चाहो वो वहां से चला जाए, हम अब इस शहर को कब्जा करने वाले हैं। तो ये ऐसा मानना है एक्सपर्ट्स का कि ये भारत के प्रधानमंत्री का ही इस प्रकार का सुझाव है, क्योंकि भारत और यमन के युद्ध के दौरान वो सॉरी सऊदी अरबिया और यमन के युद्ध के दौरान भी भारत के प्रधानमंत्री ने यही आ, काम किया था। मैंने आपको वो सुषमा स्वराज जी की क्लिप भी पीछे लगाई थी। तो ये भारत के प्रधानमंत्री का प्रभाव है। अब मुझे लगता है कि अगर यूक्रेन ज़रा सा भी लचीला हो जाता है और ये कहता है कि हम बात करने को तैयार हैं, हम नेटो के साथ जाने को तैयार हैं, नेटो ने हमें धोखा दिया, और उसको कुछ करना नहीं, उसको सिर्फ ये कहना है कि नेटो ने हमको धोखा दिया, गाली तो दे रहा है, कह तो रहा है नेटो ने हमें धोखा दिया है, कह तो रहा है अमेरिका ने हमें धोखा दिया है और हमको आप लोग धोखा दे रहे हो और और ये बंद करो, वो बंद करो, ऐसा करो, प्रतिबंध लगाओ, लेकिन कोई लगाने को तैयार नहीं है। रशिया के खिलाफ कोई सीधा एक्शन लेने को तैयार नहीं है। ये सब कुछ जगजाहिर हो चुका है, स्थिति क्लियर हो चुकी है। यानी कि यूक्रेन का लड़ तो सकते हो आप, लेकिन कितना लड़ सकते हो, कितने लोगों को मरवा कर लड़ोगे, ये साफ हो गया है। तो फिर भैया जब जिनके साथ आप जाना चाहते थे वही दोस्ती नहीं निभाना चाहते, तो अपने पुराने मित्र के पास आने में कोई बुराई नहीं है, और पुराने को गले लगा दो, कह दो मेरे से गलती होगी, मेरी सॉवरेंटी बरकरार रखना, तुम्हारी एक शर्त है कि नेटो के साथ नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे, लेकिन मेरी सिक्योरिटी की जिम्मेवारी तुमको लेनी पड़ेगी, उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेवारी उनको दे दीजिए, काम खत्म हो जाएगा, सीधी सीधे सोल्यूशन निकलेंगे। उसकी जगह वो कभी इधर जाते हैं, कभी उधर जाते हैं, कभी अब अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मुझे लॉजिक नहीं समझ में आया कि क्या ये पंडित नेहरू हो गए हैं। पंडित नेहरू भी वहाँ यूएनएससी चले गए थे और उसका परिणाम ये निकला था कि हम जम्मू कश्मीर का वो हिस्सा जो पाकिस्तान के कब्जे में है, चाइना के कब्जे में है, वो लगभग छप्पन परसेंट होता है पूरे जम्मू कश्मीर का। हमारे पास जम्मू कश्मीर का केवल चवालीस परसेंट हिस्सा है, उनके पास छप्पन परसेंट हिस्सा है, फिफ्टी सिक्स परसेंट। और उसकी उसका मुख्य कारण नेहरू जी का यूएनएससी में जाना था। जबकि राजा हरि सिंह ये कह रहे थे कमांडे हमको दे दो, हम पा, पाकिस्तान अगर घुस भी आए तो हम निकाल लेंगे, हमें मालूम है सब चीज़। नेहरू जी कह रहे थे नहीं नहीं, अब तो आप समर्पण कर चुके हैं, अब तो आप उस पर सरेंडर कर चुके हैं, अब आप आप छोड़ दो, भारत सरकार देख लेगी और हम इंटरनेशनल हम वहाँ जा रहे हैं यूएनएससी। ऐसी गलती यूक्रेन क्यों कर रहा है मैं समझ नहीं पा रहा हूं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जो होगा यूएनसीआईपी जैसे बैठा था inter United Nation Commission for India and Pakistan, वैसे ही International Commission United Nations Commission for Ukraine and Russia वो बैठा देंगे और पीस ऑब्जर्वर ग्रुप्स बना देंगे, और जहां पर कब्जा हो चुका होगा रशिया का वहां एक सीज फायर की लाइन बना देंगे और कहेंगे कि रशिया यहां तक है, हम जब निर्णय कर लें तुम्हारे दोनों के बीच में तब जाना। यानी कि फिफ्टी परसेंट, मोर देन फिफ्टी परसेंट तो एरिया यूक्रेन कब्जा कर चुका है, वहीं पर लाइन खिंच जाएगी। और फिर वो कितने साल चलेगी, भारत की चल रही है, कब तक चलेगी पता नहीं। ये जिसके पास दम होगा, जब दम होगा तो निकालेगा, रशिया के पास ऑलरेडी बहुत ताकत है, इसलिए वो समस्याएं खड़ी कर देगा। तो आपको कभी ना कभी सुसाइड करना ही पड़ेगा। तो क्यों सरेंडर करना ही पड़ेगा, तो क्यों सुसाइड कर रहे हो? ये मुझे लगता है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के तहत अपने लोगों को बचाना तो प्राथमिकता होनी चाहिए। भाई पाकिस्तान के साथ भारत का युद्ध चल रहा था उन्नीस सौ इकहत्तर में, पाकिस्तानी आर्मी घिर गई, आर्मी घिर गई तो नब्बे हजार सैनिकों ने आत्मसमर्पण कर दिया, क्योंकि सुसाइड से अच्छा समर्पण होता है, मरने से अच्छा समर्पण होता है। तो सुसाइड वहां पर करते सैनिक, उससे अच्छा उन्होंने समर्पण किया। बाद में भारत पाकिस्तान ने वार्ता करके वो छूट छाट भी गए, चले गए, अपने देश में सम्मान मिला नहीं मिला वो अलग बात है, लेकिन कम से कम वहाँ नब्बे हज़ार लोग मरे। ये, ये पाकिस्तान ने उस समय समझदारी की होगी। ये ज़ेलेंस्की ये समझदारी क्यों नहीं कर पा रहे हैं? बाद में इंटरनेशनल प्रेशर, ये, ये चारों ओर से प्रतिबंध लगाना और ये वो सब बाद में भी हो सकता है। अभी फिलहाल उनके साथ युद्ध विराम घोषित कर दिया जाए और अपनी बात जो नेगोशिएट कर सकते हैं वो कर ली जाए। हार्डनेस छोड़ देनी चाहिए, कम से कम शहर तबाह होने से बचाइए, युद्ध से बचाइए और फिर रशिया के साथ टेबल पर बात करिए। भविष्य में आपको लगे तो लड़ लेंगे युद्ध फिर से। मुझे लगता है कि मैंने आपको international court of justice, UNSC, UNGA और जो ज़ेलेंस्की की दूरदृष्टि है उसके विषय में चर्चा कर पाया हूं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।